ये ओट सब गई इसके से आफ सो भी लोग वेलकम बाक टो दर गेंपले वीडियो तो गाई सारे जिम लोग दुबार से के लिए जारे हैं GTA 5 तो आप से भी लोग को याद होगा कि लास सोल एपिस्ट अपने हम लोग ने अपना घर जो है चेंज कर लिया था मतलब कि इतना और वो दुबार अटेक कर आओ हमें और अपने को और दुबार सा इसको को honored हो इसीलिए सबसे पहले मैंने अपने घर चेंज करा दो आ सारहा नहीं दोड़ा वो समाने आपर लेकर आ उखाह और ज़ितनी भी वुदुद्धि मीने ट्रोन भाइक आप लोग आपर देख पा तो यहां पर खड़ी कर दिया है, अब भी फिलाल वो यहां पर आ चुके हैं, और सबसे अच्छी निउस पता है क्या, आज जो है ना में बहुत ही तकड़ा मिशन करना है, तो इसलिए आज हम लोग पूरी नाइट लगाने वाले हैं, मतलब कि अभी रात के मैं आपको टाइम दिखाता हूं कितने बजरे हैं यह देखो भाई, इस टाइम पर रात के साड़े बारा बजरे हैं, और यहां पर ना में रिको लेस्टर का पोल आया था, शाम को, लेस्टर ने में बोला था, कि वो जो मतलब अंडर वर्टर माफिया लास टाइम जब प्लेन लेकर वहां से तो वो कहां भागा था, वो लोकेशन जो है, लेस्टर ने डिटेक्ट कर लिया है, अब भी जल्दी से हमें उस जगह पर जाना है, और वो जो जगह है न, वो है माउंट शिलियार पे, मतलब कि वाई बहुत जादा दूर है, तो उखी गाईस है, अभी न, फटवर्ट से अ चाहे दिन और रात हो, गाड़ियां चलते रहते, लोग अपने घुमते रहते हैं, लेकिन यह जो इरिया न, यहां पर रात होती है, एकदम सून सान हो जाता है, कुछ-कुछ बंदे दिखते हैं, जो भी अपना मतलब गुंडे मवाली होते हैं, जैसे कि यह हो गए, यहां आप लोग देख पारे हो, यह सारी की सारी गाड़ी जो खड़ी होगे, रोड पर बहुत कम गाड़िया नजर आ रही है, और जो मार्केट एरिया था, जो बीच तव, जहां पर दिन में एकदम बंदे भरे बड़े थे, यहां पर आप लोग देख पारे हो, रात में पूरी पीछे से एक रस्ता जाता है, लेकिन उसके लिए हमें रिवर क्रॉस करनी पड़ेगी, इससे विड़े एक काम करते हैं, में गेट से एंटर हो जाता है, यहां पर आसे ज़्यादा टाइम लगने निवाला, ट्रॉन बाइक है, बहुत जल्दी पहुचाएगी, बस आप लो यहां दिखती है, लेकिन यार इतनी जादा नहीं दिखती है, जैसे कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हो, अभी फटट फट न हम लोग यहां से राइट लेते हैं, और एरपोर्ट भी जो आने वाला, बस हमेना आगे वाले कट से जाना है, नीचे की तरफ में, और ट्र लोग गेट खोल देते हैं, तो शाहसे नहीं यहां से यह लोग मेन अपनी ट्रक की एंट्रेंस करवाते हैं, फिरल यहां पर मैंसे हमेशा ही मार के जाता हूं, यहां पर यह मर गया, अब 4 दिन बाद यह लोग एक नया बंदा रख लेंगे, तो जैसे कि आप लोग यहां प खाली बढ़ा है, तो यहां पर जो अपनी ट्रॉन बाइक भगाता रहा हूं, लेकिन इस पीड काफी जदा कम शो हो रहा है, अब यहां तो इसका स्पीडोमेटर खराब है, मतलब कि मेरी बाइक काफी एदा तेज चल लिए वाइस ताइम पर ओल्मोंस 150 किलोमेटर परार त कोई भी नी खड़े कर सकते हैं यहां पर आकर, और ना गाइस एक ना छोटी सी प्रॉब्लम हो गया, मतलब कि अपने वन मिलियन डॉलर का नुकसान हो गया, यह वाला जो आप प्लेन देख पार हो है, यह वाला मैंने गलती से ओडर कर दिया था, तो यहां पर यह वाला प् पर ना कोई दिक्कत की बाद नी, अभी फटावर ना हम लोग सीधा यहां से निकल लेता है, बाकी ना इस वाले प्लेन के अंदर आप लोग दिख पार है, टोटल ना आठ लोग बैठ सकते हैं, बाकी यहां पर जो अपनी ट्रॉन भाइक है, यहां पर मैंने खड़ी कर दे आपर बस सामने से कोई प्लेन ना हा रहा हो, वरना काफी जादा गड़बर हो जाएगी, अब फटावर से ना यहां से मैं अपने जेट को और राम से राइट मोड लेता हूं भाई सची में, इसमें जो स्पीड है ना बहुत ज़ाजा है, आउट आफ पंट्रोल हो रहा है, यह दीरे दीरे अभी फटावर से मैं भगा लेता हूं अपने जेट को और यहां पर ना भी धीरे धीरे जमतलब कि मैं प्लेइन वगरा उड़ाते रहे तो हैलीकुपर उड़ाते रहे तो पूरी पूरी ना आदत हो चुके कोई भी दिक्कत नहीं आती, अभी फटावर से ह जो है उड़ा लिया, बाग ही आ रहे हैं पर आप लोग नजारे देख पार हैं वही, कितना जाता बड़ी अलग रहे है हमारा गोल्डन जेट, सामने की तरफ में लॉस्ट चैंटोस की सबसे उची वाली बिल्लिंग, मेज बैंक की कितनी जाता बड़ी अलग रहे है, तो कि जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पार हैं अपना जो लॉस्ट चैंटोस अपना जाता बड़ा है, और कितना जाता बड़ी अलग रहे हैं नीचे देखने में, अब भी फिला रात कड़ा है मुरा लेकिन इतनी सारी लाइट जल्ली है न वाई एक तो अलगी ग्लो मार रह है और बाकी जो बड़ी बड़ी विल्लिंग से वो भी काफी अधा बड़ी अलग रही है और जो आप सामनी की तरफ में बड़ा सा माउंटेन देख पार हो नगा है यही है माउंट शिलियार्ड और यहाँ पर अभी हम लोग जल्द ही पहुँचने वाले हैं और पीछी की इसी बात है तुम कितनी भी तक दी सूपर बाइक लेवाई कि तनी बीकार लेलो वाई प्लेन से जल्दी जिन्दिगी में नहीं पहुच पाऊगे वहाँ यहां पर इतनी जल्दी पहुचको में विश्वास नी हो रहा अभी फटवर से जो सामने वाली एयरलाइन जहां पर वारी बेलास से बोर हुई थी अभी इसी वाली एरलाइन पर में अपना प्लेंजर उतारने वालों फिलाल आगे भी एक एरलाइन थी लेकिन मुझे अभी बता चला कि वह जो एरलाइन ना सेफ नहीं है और सामने की तरफ में एक वेराउस है इसके मतलब कि एक छोटा सा हैंग आ रहा है पता नहीं किसका है कैर जिसका भी हो यहां पर हमें किसे से भी डर नहीं वा रहा है ट्रैवर का काम है यहां पर ट्रैवर की पूरी चलती है तो जल्दी से इसको जो ऐसी के अंदर हम आराम से करवा देते हैं और यहां पर नहीं से एक मिले टुक चो प्लेन देखो यह टायर पर हो गया यानि कि इसका पीछे वाला विंग है ना वह यहां पर अटक रहा है तो एक काम करता हो इतना ही अंदर करके छोड़ देता है कोई भी दिक्कत की बात नहीं है और अभी हम लोग य आस-पास में कोई भी बाइक तो नजर नहीं आ रही है और जिस जगह पर मुझे जाना है वो जगह मैं आपको पहले यहां से दिखा रहता हूं और वैसे यह जगह हर जगह से ही दिख जाते है यह दिखो भाई इतना उचा माउंटेन है जिसके उपर अभी हमें जाना है और उसी जगह पर वह बंदा रह रहा है ऐसा लेस्टर का गयन है और श्रा इस बार इस बार बंदा या था है घंजी करता हूं एक सामने की तरफ में काफी बढ़िया का रही है यह जो एफाइबी वाले लेकर आते हैं कुछ उस टाइप की वाली जो कार हमें को नजर आ रही है अभी फट रोट से नहीं बैठते हैं और जल्दी से हम लोग यहां से निकल ले था किसे बाइक को भूने अगर यहां पर यह किस चीज की मशीन लगा रहा है इन लोग ने पानी भानी भरते हैं कैसे तुम लोग है बिली मरेगी पहली बात तो मैंने बिली के लाद दे भी नी पाया उपर से भाग करें तो यहां पर बैठकर निकल लेते हैं सीधा उस जगह पर मतलब उस मांटें पर और मांटें का में रास्ता ना वहां से जाऊंगा तो मैं जल्दी पहुचँ गा लेकिन अगर उल्टे सीधी रास्ते जाऊंगा तो बहुत ज़दा टाइम लग सकता है तो वाई देखो अभी वह जो उस मांटें का रस्ता है न वहांने गूगल मैपस में पूरा-पूरा मांक क है तो कोई दिक्कत की वाथ नहीं लेकिन यह बात है कि अगर मैं इस से हेलिकॉप्टर से आता है अब भी तक मैं दो-तीन बार पहुच जाता है खेल चोड़ो कोई दिक्कत की बात है भी ऐसा हैं तो बाइक कोई इतने डरने की बात नहीं है यहां पर मारे पास गंस वगेरा सब कुछ है अगर कोई भी अनिमेल अंपर अटाक करेंगा तो मुह तोड़के साइड कर देंगे अब भी जल्दी से हम लोग सीधा अपनी गाड़ी को भगाते-बगाते निकल लेते हैं सामने की तरफ में और यह रस्ते कहां पर जा रहे है बाई एक मिनटक जो टी-जीरो-टू यहां पर लिखा हुआ है और यह गेत है यहां पर पता नहीं कहा पर जा रहा है और यार अब यह पर अपनी गाड़ी नहीं रोकने वाला क्योंकि यह जो जगह है में बिल्कूल भी सेफ नहीं लग नहीं तर नाक सीन है काफी जाता जीब और गरीब जगा है मतलब यहां से अपनी बाइक को मुझे आगे से राइट लेना है जैसा कि गुगल मैप्स बता रहा है अब बस ना मुझे गलत रस्ते पर ने ले जाए वैसे जहां पर मुझे पोच रहे है वो एक तब माउंटेन का टॉप सब्सक्राइब मुझे और तर ना बंज़्द आलएसरान का टॉप है और बाइक कैसे और संवे हैं और सामने से सब्सक्राइब यहां पर दो-डो लाइन खड़े हो और एक गारी चानी जहीं लग रही है अगर इसकी नंमर प्लेट पर यहां पर गिंग लिखा होगा तो यह मेरी वाली फरारी है और यहां पर यह Lion को मैं मार दू लेकिन मुझे इसी रस्ते से जाना है तो यानिकि मुझे ना Lion को मार ना पड़ेगा और यहां पर अगर मैंने गोली चलाई और गोली मिस होगे और यह लोग भागते भागते आगे रहे हैं मेरे पास तो बहुत पास चलता हूं और पास जाकर इनके सीधा एकदम ओटो पर गोलिया बजा दूगा अब रुख जाओ अब यहां पर मैं निकालता हूं अपनी M416 एक गोली चला कर देखता हूं यहां पर इन्हें ज्यादा फरक नहीं पता चला है इदर आ तेरी आज तैसी निकल यहां से फरारी चुटा कर भागा था वही बंदा यह देखो तो जैसा कि आप लोग यहां पर देख पर हूं कि गाड़ी की नंबर प्लेड़ पर किंग लिखा हूं यानि कि यह मेरी वाली फरारी है और यह बंदा यहां पर से लेकर किसला है मुझे तो यह समझ नहीं आ रहा है तरह यहां बड़ा पर धिर दूर जा कर राए घृत्र गर बादड़ गए लेकिन बीच वीच में में काम करना जा नहीं कर दे रहा है यहां पर देखो चिंगार या निकल ले वाई इसके कुछ पार्ट में तो दिक्कत आ गी है और गाडी जो नो बुरी तरह टूड़ चुक है ये देखो मुड़ गई है इतनी तेज इसने लाकर ठोकी है भाई ये क्या बंदा था यहाँ पर भाई गई फरारी मेर्स आपसे रिपेर भी नहीं हो पाईगी है तो डंग से वैसे अगर बैनी है तो वो तो रिपेर कर देगा अभी लेकिन ये गाड़ी को चला कर हम लोग घर नहीं ले जा सकते तो एक काम करता हूँ ना इस गाड़ी को ना भी फिलाल मैं यहीं पर खड़ा कर देता हूँ भाई ये बिल्कुल नी चलने वाली इस गाड़ी को यहीं पर रोकना पड़ेगा भाई यहीं छोड़ दो इस गाड़ी को भी फिलाल मैं चलता हूँ अपनी ब अभी फटट फटट हम लोग यहां सीधा निकल लेते हैं आगे तरफ में तो भाई यार एक चीज़ देखो कि अभी मैं इस बाइक को चलाते चलाते इतनी जादा हुचाई पर आगे हो ना कि नीचे देखने में भी डर लग रहा है अगर यहां पर बाय चान समारी बाइक का ट जैसा कि आप लोग यहां पर देख पर हैं अभी फिलाल में अपनी बाइक को भगादा बगादा मांट शिल्यार के टॉप पर लेकर आ चको हूँ बस ना मुझे आगे से थोड़ा सा राइट लेना है फिर शाय से उसका घर जोई आ जाए बागी ना यहां पर मुझे को पता चल गया ना तो यह एंडर वाटर माफिया दुबारा से भाग जाएगा यह काफी ज़दा फट्टू है पता नहीं हर भार भाग क्यो जाता भाई उससे पहले भाग गया तो इस बार ना भाग जाए इसले मुझे से डारेक्ट सबसे मेले मारना पड़ेगा बाकी यह तो ना यह जो जगा यार इतनी ज़्यादा खतर ना गया उपर से यहाँ पर इतनी ज़्यादा फिसल है ना पूछो मत अभी ना बस मुझे धीरे-धीरे करकर वापिस से वही पर जाना है और अगर इस बार ही मेरा पैर फिसल गया ना तो बहुत ज़्यादा गड़बर हो ज कि मैं उपर कहां से जाओं मतलब क्या पैर इतना ज्यादा फिसल ले ना पूछो मत यहां पर सिर्फर सिफ अभी एक ही रास्ता बता है अगर मैं यहां से चला गया तो ठीक है बाकी यह देखो बाई एक तो पूरी बोड़ी जो है नीचे की तरफ में आ जाती है तो भाई अ काम कर सकते हैं बाकी ना आप लोग सामने की तरफ में देख पारे हो दो सिक्यूरिटी कार्ट कड़े हैं इसके गेट पर और यह लोग ना भी मेरे को कुछ निक आने वाले क्योंकि यह आर टूरिस प्लेस है यहां पर सब लोग अलाउड है तो इनका कोई हक निमनता कहने का लेकिन अगर हम इसके घर के अंदर एंटर होने की कोशिश करेंगे तो बाई यह लोग मेरा मूँ तोड़ देंगे तो अभी सबसे पहले ना मेरे पास एक बहुत ही बड़ी आइडिया है जो मांट शिल्यार का टोप है ना वहां पर हमें कुछ टैलिसकोप देखने को मिलते हैं तो शाय से नो इस टैलिसकोप के तुरू मैं इसका घर जो है एक्स्प्लोर कर सकता हूं कि कौन सी चीज़े कहां पर पढ़ी है और बागी अगर रास्ता वास्ता नजर आ जाए तो बहुत बढ़ी है वैसे अगर देखा जाए ना तो यहां पर रात में कोई भी नजर न या पर नहीं है क्योंकि यार यह ना काफी ज़धा हिली एरीय तो यहां पर उसको लग रहा हो कि मैं बहुत ज़धा सेफ हूं ज़ादा सेक्यूरिटी की जरूत नी है लेकिन उसको पता है के हमारसात लेस्टर लेस्टर इतनी तेज चीज़ है ना कि वो कुछ भी कर सकता है अभी ना है देखो हमारे पास दो option है या तो इन security guard को मार के घर के अंदर enter हो जाओ लेकिन ऐसा हो सकता है कि अगर बायचान समने security guard को मारा और उन लोग को पता चल गया यानि कि जो main gangster उसे पता चल गया न तो वो यहां से बाग सकता है काफी सारे रास्ते उसने बना रखे होंगे यहां से भागने के हो सकता है कोई tunnel अगरा भी बना रखे हो तो वो चीज मैं नहीं चाता बिल्कुल भी और बाकी मैं न अपना मजे मजे में पीछे की तरफ आ रहा था और यहां पना मुझे एक रस्ता मिल गया है तो गैजर मुझे न यहां पर अभी एकदम ध्यान से और एकदम धिरे धिरे आगे बढ़ना होगा कि कोई भी security गार्डे न उसकी नजर मेरे उपर नहीं जानी चीए अभी फटफट न यहां पर देखो एंटर होने के दो रास्ते है या तो मैं इसके उपर लटक के चले जाओ या फिर यहां पर छोटी सी पतली सी दिवारा उसके उपर दीरी दीरे चल के जाओ तो वो एक रास्ता है बाकी नहीं आपर ओ भाई साब यह पत्थर फिसल गए दीरस भाई सामने के तरफ में देख पार होगे एक सीख्याट कड़ा हुआ है और जितने भी security card gate पर खड़ेते हैं तो वो gate काफी ज़्यादा दूर है आसे तो उनकी बिल्कुल भी नजर मेरे उपर नहीं आने वाली तो मैं सोच लोगी ना सबसे बहले इस बंदे को मारदूर एक bullet में ये मरना चाहिए तब ही कुछ होगा वरना अगर इसका ध्यान आगया तो एक command देज़ेगा वाई सब को फिर गड़ पड़ेगी तो चलो वाई एक गोली चलाई यहाँ पर इसका काम तमाम किसी को भी पता नहीं चला है अभी फटफट से ने हम लोग यहाँ पर घर के अंदर जैसी कार रखी है उर्धार एक Lamborghini जैसी रखी है और यह दोनों की दोनों का नहीं एक एक एक्वेरियम में भाई साफ कितना ज्यादा पैसा होगा सोचो इस बंदे पे अभी मैं सोच लोग यहाँ पर जितने भी भाई गडबड हो गई तो भाई यहाँ पर मैंने अभी इसको भी करा दिया है और किसी भी सिक्यूरिटी गाड करना मेरे ओपर ध्यान नी जा रहा है क्योंकि जो मेरी पिस्टल है वो पूरी के पूरी सप्रेस्ट है अगर यहाँ पर हम लोग इस गेट में जाए तो भाई बातरूम है वही मैं सोचों की एक शावर के वाज कहा से आ रही है और कि छुप और साइड हों जाए ताइम यहां पर अपको दिखा राए बिल्कुल गलती थोड़ी है यहां पर अब्सक्राइब को अभार की सिवरेटी है मतलब की सबका ध्याना चिर्फ बाहर की तरफ में कि बाहर से कोई भी नशाय लेकिन यहां पर जो बंदा में अंदर एंटर कर गया है उस तो भी तोरा पुब्रा पुरा मुह तोडने वाला है अभी नही नीचे की तरफ में भी है इनको भी मारना बहुत ज़रूरिया वरना दिक्कत हो सकते है बाद में तो यहां पर एक को मैंने डाउन कर दिया है भाई यार सची में जगाए नहीं लोगों ने काफी जादा बढ़िया बना रखी है अभी थोड़ा सा ओर आगी चलते और सामनी तर गया लेकिन इसको भी पता ही नहीं चला है क्योंकि पिस्टल पूरी सफ्रस्ट है निकल बेटा तू भी पहली फिरस्ट में और यहां पर कुछ बंदे शोर मचारे चिला रहे है बैं कहां भाग कर जाना चाहता है थोड़ा सा ओर आगर चलते हैं तू भाई यार वैसे अगर देखा जाए ना तो इस बंदे ने अपना घर जो है ना काफी जाता बढ़िया बना रखा है लेकिन विचारा अपनी सिक्यूरिटी के विज़ा से मारा जाने वाला भी बस थोड़ी देर में यहां पर इसका तना गंदा वाला मुह तोड़ूँआ ना बस देखते जाओ तो यहां पर मैं इसका मुह तोड़ने वाला हूँ फटावट से एक ही बल्ला बजाओंगा तेरी ऐसी कितैसे निकल यहां से बेचारे को पात गोलिया तो चला रहा था मेरे उपर गोली चलाएगा इतना बड़ा हो गोली चलाएगा अब यहां पर इसने गोली चलाई है ना तो आइलेंटली मार दे और यहां पर ना किसी को भी मेरे अपर अभी शक नहीं होने वाला है अभी फटावर्ट से ना हम लोग थोड़ा सा आगे की तरफ में बढ़ते हैं और यह जो रूम है ना मुझे उसी गैंस्टर यानि की उसी अंडर वाटर माफिया का रूम लग रहा ह क्योंकि यह जो रूम है ना सबस्यादा मेंगा रूम है इस घर का क्योंकि यहां पर रूम के अंदर इतना बड़ा एक्कुएरियम है और इतना बड़िया सा बेड़क, कम्पूटर वगरा सब कुछ है बाकि ना यहां पर सामने की तरफ में बहुत बड़ा सा बातरूम है त तो भी मिरको इस बंदे से बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा है और यहां पर ना एकदम मैं इसके पास एकदम चुप-चाप जाऊँगा और फिर जाते इसके मुह पे यह बेस्बॉल बैट बजा दूँगा और इसकी अकल ठिकाने लगा हुआ बागी तो आपर फोन पर बात करने में इतना ज्यादा बिजी है ना पूछो मत एकदम आराम आराम से इसके पास चलते हैं हाँ वही किस बात का बदमाश बन रहा तो यहां पर इसको बताने वाला हुआ यहां पर इसका भूत बना दूँगा बोड़ी बहुत बना रहा के घर म जिम है न इसलिए ओ भाई साब यहां पर तो इसने रेल बना दी इस कमरे में इस कमरे में यहां पर यह जो कमरे न वो छोटा सा पढ़ रहा है और इसके अब रख के पढ़गा तेरी है ऐसी कि तैसी यहार मैं इसके इतने घूसे मार रहा हूँ और यह ना गिरने का नाम नह ले रहे एक पार में में को समझ नहीं आ रहा से कितना मारना पड़ेगा बाई जान बहुत है इतनी बोडी बना रहा है लेकिन यह ना में इसे मार पा रहा हूँ इधर अब यहां पर इसको मैं पूरा लपेट दिया बाई अभी यह मेरा कुछी नहीं विगाड़ सकता मार ल भाई सब जान तो भी भी पूरी बचिया इसके अंदर पर कितनी जिम खरी है पर जिम करने का फायदा जब पिटे ही जा रहा तो एक काम कर यहां पर आप रहा शीशा तोड़ कै नहीं से ठैक दुगा तो भाई यहां पर इसको मार मार के निए पूछ मना दे और मैं इसको उ पूछो मत भाई भूत बना दिया है आख नाक मू कान हर जगा से खुन निकल गया है पहले एकदम फेर फाइट चल रही थी लेकिन फिर इसने ना एक समान उठा के फैक्ट के मारा और यहाँ पर अभी देखो भाई मैंने इसका भूत बना दिया हतोड़ी हतोड़ी में मार रह यहाँ पर अभी उठके दिखा बेटा तू कुछ भी कर ले बेसबोल बैट से इससे अकल ठिकाने आएगी इसकी सम मार के देख लिए भाई कुछ असर नहीं हो रहा है इतनी जादा जान कैसे है भाई साब मेरे कपड़ों की हालत देखो क्या होगी इसको मारते मारते हो रहे दिया है फ्यार जो भी हो बंदे के अंदर ना जान बहुत ज़ादा थी वाई सच्ची में तो काईज अभी ना फिलाल मैं यहां से जाने नहीं वाला क्योंकि हो सकते कि कोई बंदा है और इसको उठा कर ले जाए तो मैंने इसको यहाँ पर भ्योश कर रखा है और जैसी इस इसके और बंदे कहँं से आगे भाई इसके और बंदे कहां से आगे तre यहाँ पर पयोगो आज से इसको जाने बंदे यह पहूं पर आचुके हैं मुझे समझ नहीं आ रहा एरा मुझे कहां पर जाना क्श Deixa पुलिस काहां से आगे मुझे पहले ये बताओ मतलब कि वहाँ पर जब फाइट हूँ थी जब उसने मेरे घर पर अटैक करा था तब तो कोई पुलिस उलिस नहीं आई थी ये पुलिस नहीं है ये सी के आदमी है भाई तेरी ऐसी कि लेसे निकल यांसे अभी फिलाल नहीं काम करता हूँ अगर कोई भी पुलिस वाल आएगा अगर मैं इन लोग को मारूँ हूँ आना तो ही इनको समझाएगी पुलिस वाल है कि मेरे को ये लोग छोड़ के चले जाये बाकियार इतनी ज़्यादा पुलिस कहां से आगे मुझे समझ नहीं आ रहा भई पीचे भी भाई सब इतनी सारी पुलिस कहां से आगे भी फिलाल मैंने मैक्सिमम्म तीन-चार बंदों को नो मार दिया है लेकिन इंदर जान बहुत जादा गोलियों पर गोलिया चलाया जारे हैं मुझे समझ नहीं आरा भाई अभी मुझे कहां पर जाना चाहिए है तो guys यहां पर तीन-चार पुलिस वाले जो में नीचे वाले कमरे में थे यहां पर बहुत सारी पुलिस जो है आये जा रही है मेरे पास नहीं बहुत ही बढ़िया रास्ता है और यहां पर वो चीज मैंने अगर देखी भी है देखो वाई सब कुछ एक दम बढ़िया हो सकते हैं यहां पर अभी ना फटाफट ना मुझे यहां से निकल ला है काफी ज जंप करके पैराशूट कुल दिया उन सब को लग रहा है कि अभी मैंने ऊपर वाले फ्लोर में किसी कमरे के अंदर चुपा हूँ लेकिन यहां पर मैं पीछे की तरफ से निकल गया हूँ लेकिन एक ना छोटी सी दिक्कत की बात है अगर वो लोग उस गैंस्टर यानि कि उ लेकिन जो भी हो अभी आपर जो है बहुत बुरा सीन हो चुका है यार मैं जैसा नहीं चाहता था तो भाई अभी बसना बस यही एक छोटी सी दिक्कत की बात है कि अगर वो गैंस्टर दुबारा जिन्दा होता है तो फाइट जो है फिर से बराबरी की हो जाएगी अभी न लेकिन अभी पता दिक्कत की बात यही है कि ना वहाँ पर पुलिस आ गया है और पुलिस ना उस माफिया को जो है वापिस से ठीक कर सकती है तो इसलिए थोड़ी सी दिक्कत हो सकते है बाकियार और कोई भी दिक्कत की बात नहीं है सब कुछ एकदम बढ़िया है अभी न जल्दी से हम लोग यहाँ से निकल लेते हैं तो चलो गाई जार अगर आपको आज की वेली वीडियो अची लगी है तो फटा फट इस वीडियो जाकर लाइक कर देना चैनल भी में गुडबाइ